गुड मॉर्निंग किड्स बच्चों, कल हमने अपनी बुक की वर्कशीट कंप्लीट की थी और बच्चों, आज भी हम अपनी ये बुक वाली वर्कशीट कंप्लीट करेंगे। जो इसमें आपको क्या करना है, इसमें देखोगे कि ये शेप्स बनी हुई है और उनके सामने नंबर लिखे हुए हैं। जैसे बच्चों, फर्स्ट नंबर पर ये सर्कल शेप बनी हुई है और इसके सामने फोर नंबर है। तो बच्चों, आपको क्या करना है, आपको ये चेक करना है कि किस शेप के सामने कौन सा नंबर है। जैसे सर्कल के सामने फोर नंबर है तो बच्चों आपको इसमें फोर सर्कल ड्रॉ करने हैं, मीन्स फोर छोटे छोटे गोले बनाने हैं ऐसे। बच्चों अभी आप शेप्स के बारे में नहीं समझ पाओगे, वो मैं आपको बाद में बताऊंगी। आपको इनकी ऐसी पिक्चर ड्रॉ करनी है। बेटा ट्राई करना अपने आप ड्रॉ करने की, जैसी भी बने बट ट्राई करना, ये आप कर सकते हो। तो बच्चों आपको बाकी सबको भी ऐसे ही चेक करना है और उनको ड्रॉ करना। नेक्स्ट वर्कशीट बच्चों हमारी ये है जो अभी आपको दिखाई दे रही होगी। बच्चों ये एक कलरिंग वर्कशीट है, इसमें आप बहुत इंजॉय करोगे। बट बच्चों आपको इसमें कलर कैसे करना है ये देखिए। बच्चों यहाँ पर कलर के कोड दिए हुए हैं और उनके सामने नंबर्स लिखे हुए हैं। जैसे बच्चों ये वन नंबर है और ये इसका कोड है। मीन्स आपको इस पिक्चर में जहाँ पर भी वन नंबर दिख रहा है उसमें आपको ये कलर करना है। ठीक है बच्चों, सेम ऐसे ही two three and four number हैं और ये उनके कोड हैं। मीन्स आपको इस पिक्चर में जहाँ पर भी टू थ्री और फोर नंबर दिखाई दे वहाँ पर आपको ये वाले कलर करने हैं। मीन्स पिक्चर में जहाँ पर टू नंबर है वहाँ पर आपको ये कलर करना है, जहाँ पर थ्री नंबर है वहाँ पर आपको ये कलर करना है एंड जहाँ पर फोर नंबर है वहाँ पर आपको ये वाला कलर करना है। ओके बच्चों, और बच्चों जब आप इस पिक्चर में कलर कंप्लीट कर लोगे तो आपको देखना है ये किसकी पिक्चर बनी और अपनी मम्मा को बताना है। ठीक है बच्चों, तो ये दोनों वर्कशीट आज आपको कंप्लीट करनी है और इसके साथ साथ आपको zero one two three and four number का रिवीजन करना है। तो बच्चों आपको इस वर्कशीट को भी कंप्लीट करना है। ओके, तो बच्चों मिलते हैं मंडे को। Till then thank you and bye bye kids.